तो अब हमारे पास है Types of asymptotes, यानी कि asymptotes के कितने टाइप्स होते हैं। तो बेसिकली हमारे पास asymptotes के हमारे पास थ्री टाइप्स होते हैं। एक होता है horizontal asymptote, उसके बाद होता है vertical asymptote और तीसरा होता है हमारे पास ऑब्लिक Asymptote. तो यहाँ पर ये तीनों Asymptote को हम इस ग्राफ के हेल्प से हम समझने की कोशिश करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर लिमिट का भी कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे और फिर इसको हम इस चीज़ को समझेंगे कि Asymptote बेसिकली horizontal, vertical और ऑब्लिक किसे कहते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक ग्राफ ड्रॉ किया है जो कि हमारे पास ये हमारे पास एक कर्व है, इनफाइनाइट ब्रांचेस ऑफ कर्व, जो कि हमारे पास f of x equals to, ठीक है, कुछ भी हो सकता है जिसको हमने वाई मान लिया, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास है ये वाली जो लाइन है, अगर आप इस वाली लाइन को अगर देखो तो ये हमारे पास एक एक्स इक्वल्स टू ए, यानी कि ए यहाँ पर कोई भी कांस्टेंट नंबर हो सकता है, एक्स इक्वल्स टू वन हो, टू हो, थ्री हो, पॉइंट में हो, चाहे किसी में भी हो, बस एक कांस्टेंट नंबर हो। और ये जो लाइन हमारे पास है, आप ज़रा ध्यान से देखो, ऐसा लग रहा है कि ये वाला जो कर्व है इस लाइन को ऐसा वो टच करने जा रहा है, टच करने जा रहा है, इसका मतलब ये वाला Asymptote होगा। तो जब हमारे पास, जब हमारे पास कोई Asymptote, जब कोई Asymptote वाई एक्सिस के पैरेलल होता है, जब कोई Asymptote वाई एक्सिस के पैरेलल होता है तो इसको हम vertical Asymptote के नाम से जानते हैं। यानी कि ऐसा Asymptote जो कि वाई एक्सिस के पैरेलल हो उसको हम क्या बोलते हैं, हम उसको होरिजोन सॉरी vertical Asymptote कहते हैं। सिमिलरली अगर हम क्या बात करें यहाँ पर कि अगर कोई भी Asymptote, ये भी Asymptote है इसका, क्योंकि देखो ये भी टच करने जा रहा था, तो टेंजेंट के जैसा काम करेगा और ये Asymptote है, तो ये Asymptote है ना। तो कोई भी Asymptote जो कि एक्स एक्सिस के पैरेलल है, इस Asymptote को हम horizontal Asymptote के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये जो ऑब्लिक वाला है, ये जो ऑब्लिक वाला है, जैसे कि मान लीजिए कि हमारे पास ये कार्टेशियन प्लेन है हमारे पास, और यहाँ पर हमारे पास ग्राफ कुछ ऐसा है, ठीक है, मान लीजिए हमारे पास ग्राफ कुछ ऐसा है और यहाँ पर हमारे पास इससे ओरिजिन से पास होने वाला, ठीक है, ये वाली की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये वाला जो हमारे पास Asymptote होगा, ये जो Asymptote होगा, ना ही वो इस एक्सिस के पैरेलल है, ना ही वो इस एक्सिस के पैरेलल है। यानी कि ऐसा Asymptote जो कोऑर्डिनेट एक्सिस, यानी कि इनको हम कोऑर्डिनेट एक्सिस बोलते हैं, ठीक है ना, कोऑर्डिनेट एक्सिस, यानी कि ना ही एक्स एक्सिस ना ही वाई एक्सिस के पैरेलल हो, तो ऐसे Asymptote को हम ऑब्लिक Asymptote के नाम से जानते हैं। एक बार फिर से देखते हैं कि जब हमारे पास कोई Asymptote वाई एक्सिस के पैरेलल है तो हम उसको vertical Asymptote के नाम से जानते हैं।
ऐसा Asymptote जो कि एक्स एक्सिस के पैरेलल है तो ऐसे Asymptote को हम horizontal asymptote के नाम से जानते हैं। एक ऐसा Asymptote जो कि ना ही एक्स एक्सिस और ना ही वाई एक्सिस के पैरेलल है तो उसको हम ऑब्लिक Asymptote के नाम से जानते हैं। अच्छा, एक चीज़ और देख लीजिए, जैसे कि ये जो लाइन है, इस लाइन का जो हमारे पास इक्वेशन है वो हमारे पास है एक्स इक्वल्स टू ए, और इस लाइन का जो हमारे पास इक्वेशन है y equals to b. Y equals to b यानी कि मतलब ये जो लाइन हमारे पास ओरिजिन से ए डिस्टेंस पर है जो कि सर्टेन डिस्टेंस है, और ये वाली जो लाइन हमारे पास है ओरिजिन से बी डिस्टेंस पर है जो कि ये भी हमारे पास एक सर्टेन डिस्टेंस है। ठीक है, चलिए तो अब यहाँ पर हम लिमिट का कॉन्सेप्ट यूज करके हम देखते हैं कि horizontal asymptote किसे कहते हैं और vertical asymptote और ऑब्लिक Asymptote किसे कहते हैं। चलिए नेक्स्ट पेज पर पहुंचते हैं। तो अब हमारे पास है horizontal asymptote और vertical asymptote. हमने साथ में एक ग्राफ भी प्लॉट कर लिया है। Horizontal asymptote का जो डेफिनेशन है वो ये है कि an asymptote which is parallel to x axis is called horizontal asymptote. इस ग्राफ में हमारे पास horizontal जो हमारे पास Asymptote है वो ये है, यानी कि ये Asymptote जो कि हमारे पास एक्स एक्सिस के पैरेलल है तो ये हमारे पास horizontal asymptote होगा। और ये वाला हमारे पास जैसे कि vertical asymptote an asymptote which is parallel to the Y axis called vertical asymptote, यानी कि हमारे पास ये वाला जो Asymptote है जिस जो कि हमारे पास वाई एक्सिस के पैरेलल है तो ये वाला हमारे पास हो जाएगा vertical asymptote. अब यहाँ पर हम लिमिट का कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, जरा देख, देखते हैं सबसे पहले यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले यहाँ पर horizontal asymptote के लिए, horizontal asymptote, horizontal asymptote के लिए जरा ध्यान से देखिए। अगर हमारे पास y इक्वल्स टू बी है, यानी कि एक लाइन हमारे पास है y इक्वल्स टू बी, एक लाइन हमारे पास y इक्वल्स टू बी, ये, ये लाइन, ठीक है, ये हमारे पास horizontal हमारे पास Asymptote कहलाती है। यानी कि हमारे पास, जरा ध्यान से देखिए, ये हमारे पास y इक्वल्स टू बी हमारे पास ये एक लाइन है, और इस इनफाइनाइट कर्व के लिए, यानी कि इनफाइनाइट हमारे पास ब्रांचेस ऑफ कर्व के लिए, यानी कि f of x equals to y के लिए हमारे पास, ठीक है, ये इनफाइनाइट ब्रांचेस ऑफ कर्व के लिए हमारे पास y इक्वल्स टू बी जो लाइन है वो इसके लिए क्या है, horizontal asymptote है। फिर से मैं बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा, ये जो y इक्वल्स टू बी हमारे पास जो लाइन है वो इस infinite branches of curve f of x equals to y के लिए हमारे पास ये Asymptote है। कब, कब हो सकता है, तो ज़रा ध्यान से देखिए, लिमिट Of f of x when x tends to infinity, then हमारे पास क्या मिलेगा, b। ध्यान से देखिएगा क्या कहने का मतलब है कि limit f of x when x tends to infinity gives b, यानी कि जब x infinity पर होगा, x infinity कहने का मतलब क्या है कि हमारे पास वो पॉइंट P यहाँ पर है और x कॉमा y इसका कोऑर्डिनेट है, यानी x को हम x tends to infinity कह रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि x को हम क्या कर रहे हैं बहुत दूर, यानी कि ये जो लाइन हमारे पास है, इस लाइन पर हमारे पास जो x का पॉइंट हम बहुत दूर ले रहे हैं, यानी कि बहुत दूर ले रहे हैं, बहुत दूर, बहुत दूर, इसका मतलब ये है कि वो जो x वाला जो कोऑर्डिनेट होगा ये इस वाले का, इस वाले का, इस कर्व के कर्व को इंटरसेक्ट करता हुआ नजर आएगा, टच करता हुआ नजर आएगा। यानी कि जब हम क्या करते हैं x tends to infinity करते हैं, इसका मतलब क्या है कि जो पॉइंट P है इस पर और इस पर ऐसा लगता है कि दोनों एक दूसरे पर कोइंसाइड कर रहा है, टच कर रहा है, तब उस केस में हमारे पास ये जो लाइन ड्रॉ करते हैं जो कि y equals to b आती है, ये हमारे पास Asymptote हो जाता है। और ये Asymptote कौन सा होता है हमारे पास, horizontal. एक बार फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ कि जब हमारे पास x tends to infinity, यानी कि जब x ऐसे बढ़ाते जाएंगे, इस डायरेक्शन में x बढ़ाते जाएंगे, तो ये x इतना दूर चला जाएगा कि ये वाला जो कर्व है और ये जो लाइन है वो एक दूसरे को टच करते हुए नजर आएंगे, और जिस पॉइंट पर वो टच करते हुए नजर आएंगे वही पॉइंट हम बेसिकली इन्फिनिटी की बात कर रहे हैं, हम तो इन्फिनिटी पता नहीं कर सकते, तो हम क्या कर, क्या कर रहे हैं कि इन्फिनिटी पर जब हम उसको ले जाते हैं तो ऐसा लगता है कि टच हो रहा है, तो जिस पॉइंट पर लगता है कि टच हो रहा है वहां पर हम एक ये ऐसा स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करते हैं, तो ये स्ट्रेट लाइन हमारे पास y equals to b को रिप्रेजेंट करता है और यही हो जाता है हमारे पास horizontal asymptote. ठीक है, अब हम बात करते हैं इसी चीज़ को हम एक और तरीके से समझ सकते हैं। अगर जैसे कि सीधा इस वाले डायरेक्शन में, पॉजिटिव डायरेक्शन में हमारे पास Asymptote है, तो बैक साइड में भी अगर हमारे पास ऐसा होता, हमारे पास ये ऐसा ग्राफ ऐसा है, एक ग्राफ ऐसा भी हो सकता है, तो इसके अपोजिट में भी हमारे पास क्या होगा, सेम ही होगा आंसर, लेकिन हमारे पास जो कि नेगेटिव वैल्यू ऑफ यहाँ पर एक्स की हो जाएगी, इधर हमारे पास पॉजिटिव वैल्यू ऑफ एक्स है, इधर हमारे पास नेगेटिव वैल्यू ऑफ एक्स हो जाएगी। जैसे कि हम बात करें limit when x tends to minus का इन्फिनिटी और f of x gives what, क्योंकि देखो ना y equals to, y equals to b के लिए हमारे पास लाइन ऐसी है चाहे ऐसी है, तो y equals to b के लिए हमारे पास लाइन नेगेटिव पॉजिटिव से लेना देना नहीं है, हमारे पास ये b ही मिलेगा, यानी कि इधर भी Asymptote वही मिलेगा, इधर भी Asymptote हमें वही मिलेगा।